करते थे और कई बार पूर्णिमा चुलबुल को मोना के घर खेलने भेज देती थी। एक दिन पूर्णिमा को अचानक मनीष के साथ अपने ससुराल जाना पड़ा। मनीष की माँ की तबीयत बहुत खराब थी और वो हॉस्पिटल में एडमिट थी। पूर्णिमा को चुलबुल को साथ ले जाना सही नहीं लगा, इसलिए उसने उसे मोना के घर पर छोड़ दिया था। देख रहे हो मनीष, तुम कहते थे कि मोना से दोस्ती करना सही नहीं, लेकिन आज वही हमारे इतने काम आई है। चुलबुल किसी के भी घर नहीं रुकती थी, लेकिन देखो वो खुशी खुशी मोना के साथ रुक गई। मनीष पूर्णिमा की बात सुनकर भी कुछ नहीं बोलता है, लेकिन उसे मोना कुछ ठीक नहीं लग रही थी, मगर वो पूर्णिमा के सामने कुछ नहीं कह पाया। दो दिन बाद पूर्णिमा और मनीष वापस आ जाते हैं। जब वो घर वापस आते हैं तो चुलबुल मोना के साथ खेल रही थी।
चुलबुल बेटा, आओ, देखो मम्मी पापा वापस आ गए हैं।
मगर चुलबुल मनीष की आवाज़ को एकदम अनदेखा कर देती है। चुलबुल फिर से कुछ नहीं बोलती है। मनीष को चुलबुल का ऐसे चुप रहना पसंद नहीं आता है और वो उसे लेकर घर चल पड़ता है। मगर चुलबुल अपना हाथ छुड़ाकर मोना के पास भाग जाती है। पूर्णिमा और मनीष दोनों ही ये सब देखकर हैरान रह जाते हैं।
जल्दी यहाँ से चलो चुलबुल, वरना अच्छा नहीं होगा।
इतना कहकर मनीष चुलबुल को थप्पड़ मारने जा ही रहा था कि मोना को गुस्सा आ जाता है और वो मनीष का हाथ पकड़कर मोड़ देती है। मोना की आँखें एकदम लाल हो जाती हैं और वो एक डरावनी चुड़ैल में बदल जाती है। ये क्या? ये तो आह, ये तो एक चुड़ैल है। अरे कोई बचाओ मेरी बेटी को इससे। लेकिन मनीष या पूर्णिमा कोई भी उस चुड़ैल को हाथ लगाता, उसके पहले ही चुलबुल ने एक चाकू उठा लिया और अपने माँ बाप को मारने के लिए दौड़ पड़ी। मनीष और पूर्णिमा डर के कमरे के बाहर भाग गए।
हे भगवान, आज मेरी अपनी बेटी मुझे मारने के लिए भाग रही है। वो ज़रूर इस चुड़ैल के वश में है। ये सब तुम्हारी गलती है पूर्णिमा। तुमसे मैंने मना किया था कि इस औरत से दूर रहो।
पूर्णिमा ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। अब हम क्या करें? हम अपनी बेटी को कैसे बचाएँ?
रोना बंद करो, अंदर चलो। हम कुछ ना कुछ रास्ता ज़रूर निकाल लेंगे।